कि अब करशी अगर लाभकारी हो गई तो नेताओं की राजनी दूब जाएगी। कि पे पूदी शू Cathedral गष्ट भू अगर अधोर अधोध्यान। कि अधायी एक बार मैंने उनसे यह बात की जो आपने मुझे से की कि करशी को लाबकारी क्यों नहीं बना सकते क्या मुश्किल है आसान काम है तो उन्होंने का आसान तो है बनाना भी है आसान है कोई मुश्किल नहीं है कुछ कानून में फेर बदल करने की जरूरत है एक Agricultural Price Commission Act है उसको हटा दो पूरी क्रशी लापकारी हो जाएगी आराम से हो जाएगी फिर मैंने का क्या मुश्किल है उन्होंने का हमें मुश्किल एक ही है कि अगर ये लापकारी मूल में आगए सारे किसान तो इनकी गरीबी खतम ये गरीब नहीं रहेंगे तो हमको नहीं पूछेंगे हमारी राजनी इतनी चलेगी हमको माला कौन डालेगा हमारी जैजेकार कौन करेगा हमारी जिन्दाबात कौन करेगा ये तो नहीं करेंगे क्योंगी ये तो हमारे जैसे हो जाएंगे सब्सक्राइब के तो कोई सरकार नहीं क्याती जाती कि गरीबी भुकपमरी बेकारी खतम हो क्योंकि उससे उनका आधार ही खतम होता है उनका तो emotional blackmailing है ना गरीबी भुकमरी बेकारी वो खतम नहीं होने देना चाहते हैं इसलिए वो इसी व्यवस्था को चलाना चाहते हैं अब आपके उपर है कि आप इसको ताकत लगाते खतम कर दें तो व्यवस्था आपके हिसाब से चलेगी ये हमारे लिए है मुख्य बाद समझने हैं बहुत आसान है करशी लापकरी हो सकती है आप सिर्फ इतना कर दो कि जैसे उद्योग पती अपने कोई भी उत्पाद का भाव तै करता है वैसे किसान अपने हर उत्पाद का भाव कुद तै करेगा बस बात खतम हो गए उसको जो लगता गेहू बेचेगा उस भाव में उसको जो लगता चावल बेचेगा उस भाव में अगर जूता बनाने वाला मोची अपने जूते का भाव तै कर सकता है तो गेहू पैदा करने वाला किसान क्यों नहीं कर सकता अपने गेहू का भाव तै अपने हिसाब से तै कर लेगा जिसको खरीदना खरीदे नहीं खरीदना ना खरीदे जैसे जूता होता है चपल होता है टूथपेस होता है टूथब्रश होता है इनके भाव सरकार तै करती है क्या वो अपने भाव खुद तै करते हैं किसान को भी छोड़ दो अपने भाव ते कर लेगा तो उसमें सब चीज़ें जोड़ेगा वो हैं जी हाँ तो आप ये जो क्रेता का किसा है ये विक्रेता का कर दो जैसे पूरी एकॉनोमी में विक्रेता भाव फिक्स करता है ऐसे ही किसाम की economy में विक्रेता fix करेगा इतना ही करना है पूरी क्रशी लाग करी हो जाएगी